हेलो नमस्कार दोस्तों, RAVI ONLINE CLASSES में आपका स्वागत है। आज फिर से हम लोग बिहार bijlibivhag एस के झा सर द्वारा offline test model practice set 6 को देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल के किस स्थान पर व्यापार करने और कारखाना बनाने की अनुमति दी गई थी? उन्नीस सौ सॉरी सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल के किस स्थान पे व्यापार करने और कारखाना बनाने की अनुमति दी गई थी? तो कासिम बाजार, कासिम बाजार। करो या मरो का नारा निम्नलिखित आंदोलनों में से किससे संबंधित है? करो या मरो का नारा, नारा जो दिया गया था वो किस आंदोलन से संबंधित है? तो यह आंदोलन भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। उन्होंने कहा कि या तो आजाद भारत देखेंगे या फिर मरना पसंद करेंगे। हमें अपनी निरंतर गुलामी को देखने के लिए जिंदा नहीं रहेंगे। हम अपनी निरंतर गुलामी को देखने के लिए जिंदा नहीं रहेंगे, यह बात गांधी जी ने कहे थे। बिहार में कुल संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या कितनी है? तो बिहार में संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या चालीस है। कितनी है? चालीस है। भारतीय संविधान के किस भाग को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा संविधान की एक अद्वितीय विशेषता कहा गया है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को कहा गया है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का उल्लेख भारतीय संविधान के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड संविधान से, आयरलैंड देश से लिया गया है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को इनमें से किस समिति के सिफारिश से जोड़ा गया है? भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को इनमें से किस समिति के सिफारिश से जोड़ा गया है? तो स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर।
भारत में पहला बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ स्थापित किया गया था? तो नीलगिरी में। कहाँ? नीलगिरी में। नीलगिरी भारत में अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व में से एक है। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में यह भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व बना था। निम्नलिखित में कौन सा युग में गलत सुमिलित है? तो कोयना परियोजना महाराष्ट्र से संबंधित है, शरावती परियोजना कर्नाटक से संबंधित है, बाली मेला परियोजना उड़ीसा से संबंधित है और समरगिरी या सना सनागरी गिरी परियोजना केरल से संबंधित है। जो यहाँ पे गुजरात दिया हुआ है, यहाँ पे क्या होगा? केरल होगा। तो ऑप्शन नंबर डी गलत सुमिलित है। हाल ही में प्रारंभिक स्तन कैंसर का पता लगाने के लिए सवेरा कार्यक्रम किसने प्रारंभ किए किया है? तो यह कार्यक्रम हरियाणा सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। हाल ही में किशोरियों में एनीमिया को नियंत्रित करने के लिए उत्कर्ष पहल किसने लॉन्च किया है? मिशन उत्कर्ष पहल किसने लॉन्च किए हैं? तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय और आयुष मंत्रालय दोनों, ए और बी दोनों होगा, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो शिमला में। हिंदी देखिएगा, द्वंद्व समास का उदाहरण कौन है? तो दिनहीन, क्या होगा? दिनहीन। निम्न में वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो राइट आंसर क्या होगा? डी। कौन सा शब्द प्रत्यय युक्त है?
तो छलावा क्या होगा? छलावा। हिंदी की बहुचर्चित पत्रिका सरस्वती के संपादक कौन थे? हिंदी के बहुचर्चित पत्रिका सरस्वती के संपादक कौन थे? तो सरस्वती पत्रिका के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। यह प्रकाशन इलाहाबाद से जनवरी उन्नीस सौ ईस्वी में शुरू हुआ था। लड़कपन में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो पन का। किसका प्रयोग हुआ है? पन का। निम्न में कौन सा घोड़ा का पर्यायवाची नहीं है? तो लोचन। घोड़ा का पर्यायवाची क्या होता है? अश्व है, तुरंग, घोटक। लड्डू दीपक ने खा लिया, वाक का शुद्ध रूप बताइए। तो दीपक ने लड्डू खा लिया, यह शुद्ध वाक होगा। गोस्वामी तुलसीदास की रचना कवितावली किस भाषा की रचना है? गोस्वामी तुलसीदास की रचना कवितावली किस भाषा की रचना है? तो गोस्वामी तुलसीदास की रचना कवितावली ब्रज भाषा की रचना है। दिए गए विकल्पों में से वाग्जाल का संधि विच्छेद बताइए। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी। निरीप नीचे दिए गए विकल्पों में से शब्द का समानार्थी, समानार्थी मतलब पर्यायवाची शब्द बताइए निरीप का। तो निरीप का पर्यायवाची शब्द भूप और महीप होता है, भूप और महीप होता है। जैसे महादेव का क्या होता है? शंभु, ईश्वर, शंकर। राजीव के क्या होते हैं? सॉरी, ललीन है ना, ललीन राजीव का है। यहां से इंग्लिश है।
सेलेक्ट द मोस्ट ऑप्शन की बात कहा गया है, इंग्लिश देखिएगा तो इक्कीस की क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी इन का प्रयोग होगा। सेलेक्ट द मोस्ट साइनोनिम पूछ रहा है तो इंग्लिश खुद करने का प्रयास कीजिएगा दोस्त। तो बाईस के क्या होगा? फोर्स होगा। क्या होगा? फोर्स। तेईस की क्या होगा? डी। चौबीस की क्या होगा? तो चौबीस का ऑप्शन नंबर ए होगा। पच्चीस के क्या होगा? तो पच्चीस के पार्लियामेंट होगा। यहाँ से रीजनिंग देखिएगा और देखिएगा रीजनिंग आपसे बनता है कि नहीं। आधा उत्तर की ओर 500 मीटर चलती है और फिर बाएँ मुड़ती है, फिर बाएँ मुड़ती है और फिर बाएँ मुड़ती है और अढ़ाई सौ मीटर चलती है। वह अपनी प्रारंभिक स्थिति के संबंध में किस दिशा में खड़ी है? तो ये पोर्शन क्या होगा सर यहाँ से? उत्तर पश्चिम। क्या होगा? उत्तर पश्चिम। कैलेंडर का क्वेश्चन है, 19 अप्रैल 2020 को कौन सा दिन था? तो 19 अप्रैल उन्नीस सौ सॉरी 2020 को कौन सा दिन था? तो रविवार दिन था। दिए कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन है, इसमें कहा गया है हमारा कार्यालय छठी मंजिल पर स्थित है। यदि इमारत में दो से अधिक मंजिल है तो उसमें लिफ्ट होगी। निष्कर्ष कहता है पहली मंजिल से अंत तक प्रत्येक मंजिल तक लिफ्ट द्वारा पहुँचा जा सकता है। दूसरा, पांचवी मंजिल पर लिफ्ट नहीं है। देखिए पहला जो कहता है कि पहली मंजिल से अंत तक प्रत्येक मंजिल तक लिफ्ट द्वारा पहुँचा जा सकता है, सही है। दूसरा, पांचवी मंजिल पर लिफ्ट नहीं है, ऐसा बात नहीं, केवल अनुरक्षण एक करता है, क्योंकि हमारा कार्यालय छठी मंजिल पर स्थित है, यदि इमारत से दो से अधिक मंजिल है तो उसमें लिफ्ट होगा, तो अनुरक्षण एक करता है।
नीचे दिए गए कथन दोनों कथन तथा दोनों निष्कर्षों को ध्यान से पढ़िए। नैना माही से पेन मांगती है, नैना माही से पेन मांगती है, कथन कहता है नैना के पास पेन नहीं है तब तो मांगती है, सही है। नैना कुछ लिखना चाहती है, ये भी हो सकता है कि नैना कुछ लिखना चाहती है, तो दोनों निष्कर्ष अनुरक्षण करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस देखिएगा। निखिल किसी पार्क में एक लड़के से मिलता है, वह लड़का निखिल की पहचान अपने पिता के छोटे भाई के रूप में करता है। निखिल जो एक लड़का से मिलता है वो लड़का इनके पिता के छोटे भाई के रूप में करता है। निखिल का उस लड़के से क्या संबंध है? तो यह लड़का अंकल होंगे सर, क्या होंगे? अंकल होंगे। इस श्रृंखला का अगला पद क्या होगा? तो इस श्रृंखला का अगला पद वी एल बारह होगा। इस श्रृंखला में अगला शब्द बताइए, तो इसका अड़तालीस जी ओ जी ज़ीरो टी होगा सर, ऑप्शन नंबर बी। दी गई श्रृंखला में अगली संख्या बताइए। तो देखिए तीन दूनी छह, छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस दूनी क्या होता है? छियानवे। ये तो एकदम इजी था। रिक्त स्थानों को क्रमागत रूप से भरने के लिए उचित चिन्हों का चयन करें ताकि बायां पक्ष मतलब एल एच एल एच एस बराबर आर एच एस हो जाए। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन यहाँ पे रखा जाए जो हल करने पर सोलह आ जाए, तो वो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। पहले गुना रखिए, फिर भागा रखिए, फिर जोड़ रखिए, तो हल कीजिए कितना होगा सोलह। निम्न में से बेजोड़ ज्ञात कीजिए, मतलब विषम शब्द को छाटिए, विषम शब्द को छाटिए। पाई सिग्मा समाकलन ए, तो देखिए पाई सिग्मा और ए जो है समाकलन इंटीग्रेशन का संकेत है, ये सभी गणितीय संकेत है, जबकि ए एक अक्षर है। ए क्या है? एक अक्षर है। ए क्या है? अक्षर है।
सीपीयू पढ़ने या लिखने का कार्य करने के लिए, सीपीयू पढ़ने या लिखने का कार्य करने के लिए करने के लिए प्राथमिक मेमोरी के साथ सीधे इंटर इंटरैक्ट करता है, इंटरैक्ट करता है तो क्या होगा? प्राथमिक। क्या होगा? प्राथमिक। वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कारक टिम बेर्नर्स ली के द्वारा किया गया था। टिम बेर्नर्स ली के द्वारा किया गया था। कंप्यूटर साइंस में वीओआईपी, वीओआईपी का मतलब क्या होता है? तो इंटरनेट प्रोटोकॉल पर आवाज, इंटरनेट प्रोटोकॉल पर आवाज। इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो H T M L A operating system, operating system नहीं है, बल्कि एक आप लैंग्वेज है। एच टी एम एल एक आप लैंग्वेज है। एक टेराबाइट कितने मेगाबाइट के बराबर होता है? एक टेराबाइट कितने मेगाबाइट के बराबर होता है? तो option number D right answer होगा। देखिए एक टेराबाइट दस सौ चौबीस गीगाबाइट के बराबर होता है और एक गीगाबाइट बराबर दस सौ चौबीस मेगाबाइट के बराबर होता है। तो एक टेराबाइट बराबर कितना होगा? दस सौ चौबीस गुने दस सौ चौबीस। इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो लिनक्स। देखिए लिनक्स मुक्त और मुक्त स्रोत सॉफ्टवेयर विकास के मॉडल के तहत असेंबल किया गया ऑपरेटिंग सिस्टम है। इनमें से कौन सा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है? इनमें से कौन सा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है? तो कॉस्मोस ब्रह्म, कॉस्मोस या ब्रह्मांड। नेटवर्क को अनधिकृत पहुंच से बचाने के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल ब्लॉकिंग करें, किसका प्रयोग करेंगे? तो फायरवॉल को। किसका प्रयोग करेंगे? देखिए फायरवॉल एक, फायरवॉल एक नेटवर्क सुरक्षा है दोस्त। फायरवॉल एक नेटवर्क सुरक्षा है जो नेटवर्क को अनधिकृत पहुंच से बचाने के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल पर उपयोग करता है।
कंप्यूटर डेटा स्टोरेज का एक रूप है। कंप्यूटर डेटा स्टोरेज का एक रूप है जो सिस्टम की समान गति को बढ़ाने के लिए अक्सर उपयोग किए जाने वाले प्रोग्राम निर्देशों को स्टोर करता है। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी, एक random access memory device data item को मेमोरी में डेटा के भौतिक स्थान के बावजूद समान समय में पढ़ने या लिखने की अनुमति देता है। यह कंप्यूटर की गति बढ़ाने के लिए अक्सर उपयोग किए जाने वाले प्रोग्राम को स्टोर करता है। याद रखिएगा, रैंडम एक्सेस एक्सेस मेमोरी। डेटा प्रकार और उनके बीच संबंधों को परिभाषित करता है। डेटा प्रकार और उनके बीच संबंधों को परिभाषित करता है। डेटा परिभा डेटा परिभाषा भाषा, डेटा परिभाषा भाषा। कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किए थे? देखिएगा, कंप्यूटर तो 46 का क्या हो जाएगा क्वेश्चन है, कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किया या किसने किए थे होंगे? कंप्यूटर माउस का आविष्कार किसने किए? तो डगलस एंजेलवाल्ट। ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी। कंप्यूटर में ए एल यू का क्या अर्थ होता है? अंकगणितीय तर्क इकाई, अंकगणितीय तर्क इकाई। जेम्स ए गोसलिंग ने कौन सी प्रोग्रामिंग भाषा विकसित की है? जेम्स ए गोसलिंग ने कौन सी प्रोग्रामिंग भाषा विकसित की है? 48 बताइएगा। तो जावा, क्या जावा? जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का विकास, जावा प्रो, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का विकास कनाडा के कंप्यूटर वैज्ञानिक, कनाडा के कंप्यूटर वैज्ञानिक जेम्स आर्थर गोसलिंग ने किया है। जावा के प्लेटफॉर्म को जावा वर्चुअल मशीन के रूप में जाना जाता है, याद रखिएगा। कहाँ के रहने वाले थे? तो कनाडा के कंप्यूटर वैज्ञानिक थे। आपस में जुड़े सरकारी, शैक्षणिक, सार्वजनिक और निजी कंप्यूटर नेटवर्क की एक वैश्विक प्रणाली कौन सा है? तो इंटरनेट। क्या है सर? इंटरनेट। डॉट मैट्रिक्स निम्नलिखित में किसका उदाहरण है? डॉट मैट्रिक्स निम्नलिखित में किसका उदाहरण है? तो डॉट मैट्रिक्स एक प्रकार का इंपैक्ट प्रिंटर है, प्रिंटर है जो मुद्रक का उदाहरण होगा।
यहां से टेक्निकल स्टार्ट होता है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिएगा, उच्च गति प्रत्यावर्तित में किस प्रकार का घूर्णक प्रयुक्त होता है? तो उच्च गति प्रत्यावर्तित में किस प्रकार का घूर्णक मतलब रोटर का प्रयोग किया जाता है? तो बेलनाकार ध्रुव प्रकार का रोटर, बेलनाकार ध्रुव प्रकार का रोटर का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बावन देखिएगा, भू इलेक्ट्रोड के रूप में, भू इलेक्ट्रोड के रूप में प्रयुक्त ताम्र प्लेट की मोटाई कितनी होती है? तो देखिए, अर्थ इलेक्ट्रोड के लिए उपयोगी ताम्र प्लेट की मोटाई तीन दशमलव पंद्रह एम एम होती है। अर्थ इलेक्ट्रोड मतलब भू इलेक्ट्रोड के रूप में प्रयुक्त ताम्र प्लेट की मोटाई तीन दशमलव पंद्रह एम एम होती है। लेकिन याद रखिएगा, आयोग द्वारा माना गया उत्तर ऑप्शन नंबर बी है तीन दशमलव जीरो, लेकिन वास्तविक तौर से भू इलेक्ट्रोड के रूप में प्रयुक्त ताम्र की प्लेट की मोटाई तीन दशमलव पंद्रह एम एम होता है, लेकिन आयोग द्वारा माना गया उत्तर तीन दशमलव जीरो एम एम है। एक नियत डीसी स्रोत से डीसी मोटर की गति को नियंत्रित करने के लिए किस प्रकार के विद्युत इलेक्ट्रॉनिक परिवर्तक का उपयोग किया जाता है? तो संकर्ती, किसका प्रयोग किया जाता है? संकर्ती का। एक नियत डीसी स्रोत से डीसी मोटर की गति को नियंत्रित करने के लिए संकर्ती प्रकार के विद्युत इलेक्ट्रॉनिक परिवर्तक का उपयोग किया जाता है। किसी प्रेरण मोटर, किसी प्रेरण मोटर के ध्रुवों को दुगना करने पर गति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? चौवन क्वेश्चन नंबर देखिएगा, तो चौवन का क्या हो जाएगा? गति आधी हो जाएगी। क्या हो जाएगी? गति आधी हो जाएगी। अब देखिए, मान लिया जाए कि मोटर की गति आप पता है कि एन एस बराबर पढ़े हैं 120 एफ बटा क्या होता है पी, और आवृत्ति हर्ट्ज में मापा जाता है। पी वन क्या है? पोलो की संख्या। यदि ध्रुवों की संख्या को दुगनी कर दी जाए, मतलब पी वन जो है वो दुगना हो जाएगा, तो कहता है कि एन एस की चाल कितना होगा, तो गति जो हो जाएगा बट्टा में तो आधा है, अब यहाँ पे दुगना कीजिएगा और 120 क्या होगा, कोस्टेंट रह जाएगा, अचर पद है यहाँ पे कोस्टेंट के मान के रूप में रहेगा। तो आप बताइए कि एन एस बटा एफ भी वही रहेगा और बट्टा में दुगना कीजिएगा तो टू पी, तो बताइए तो इसके बट्टा में वन समानुपाती वन बटा टू तो क्या हो जाएगा, आधी हो जाएगी। विद्युत की शक्ति कितनी होती है, सॉरी विद्युत की गति कितनी होती है, विद्युत की गति कितनी होती है? तो एक लाख छियासी हजार मील प्रति सेकंड। ऑप्शन नंबर ए सही है। डीसी जनित्र का कौन सा घटक दिक परिवर्तक, दिक परिवर्तक पर आरोपित किया जाता है जो आर्मेचर कुंडलन से धारा को एकत्र करता है? तो ये हो जाएगा कार्बन ब्रश। क्या हो जाएगा? डीसी जनित्र का कार्बन ब्रश दिक परिवर्तक पर आरोपित किया जाता है जो आर्मेचर कुंडलन से धारा को एकत्र करता है। कार्बन ब्रश प्रायः कार्बन के बने होते हैं। कार्बन ब्रश जो होता है वो कार्बन के बने होते हैं। कार्बन का प्रतिरोध तांबे के प्रतिरोध से अधिक होता है। विद्युत केबलों की स्थापना के लिए किस प्रकार के एहतियात महत्वपूर्ण नहीं है? तो इन्हें इस तरह से स्थापित किए जाना चाहिए कि यह मूल ज्वाला मंदक गुणों के साथ हस्तक्षेप न करे। ऑप्शन नंबर सी होगा। किस आकार के तार में उच्चतम धारा को वहन करने की क्षमता होती है? किस आकार के तार में उच्चतम धारा के वहन करने की क्षमता होती है? तो चार गेज। क्या हो जाएगा? चार गेज। देखिए दिए गए ऑप्शन के मुताबिक चार गेज आकार के तार में उच्च धारा को वहन करने की क्षमता होती है। विज्ञान और इंजीनियरिंग की भाषा में गेज एक उपकरण है, गेज एक उपकरण है जिसका उपयोग माप करना या जानकारी प्रदर्शन करने के लिए किया जाता है। 240 वोल्ट के फेज वोल्टेज वाले, 240 वोल्टेज के फेज वोल्टेज वाले तीन phase balanced star connected system के लिए लाइन वोल्टेज क्या होती है? तो ये होता है चार दशमलव, सॉरी, चार सौ पंद्रह दशमलव सात वोल्ट। लौह चुंबकीय पदार्थ किससे बनाए जाते हैं? लौह चुंबकीय पदार्थ किससे बनाए जाते हैं? तो लौह चुंबकीय पदार्थ लोहा, निकेल और कोबाल्ट से बनाए जाते हैं।
लौह चुंबकीय पदार्थ लोहा, निकिल, कोबाल्ट से बनाए जाते हैं। जो पदार्थ किसी शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबक बन जाते हैं, लौह चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं। इन इन पदार्थों की चुंबकशीलता का मान एक से काफी अधिक, लगभग एक हजार तक होती है। इसी का प्रयोग अस्थायी चुंबक बनाने में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिएगा, किसी थ्री फाइव प्रेरण मोटर में निम्न में से कौन सिंगल फेजिंग का प्रभाव नहीं है? तो option number B, motor running स्थिति में लगातार चलती रहेगी। केबल के पैरावैद्युत, पैरावैद्युत मतलब डाई इलेक्ट्रिक में प्रतिबल की समकारी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो केबल की ग्रेडिंग कहा जाता है, केबल की ग्रेडिंग कहा जाता है। तिरसठ देखिएगा, जनरेशन मोड में प्रचालित प्रेरण मशीन की गति क्या होती है? जनरेशन मोड में प्रचालित प्रेरण मशीन की गति क्या होती है? तो तुल्यकालिक गति से ऊपर चलती है, तुल्यकालिक गति से ऊपर चलती है। जनरेशन मोड में प्रचालित प्रेरण मशीन की गति तुल्यकालिक गति से ऊपर होती है। इस प्रकार इसे प्रेरण जनरेटर के रूप से, रूप में भी जाना जाता है। डीसी जनरेटर के स्लिप लिट रिंग्स बने होते हैं किससे? तो कर्षित कठोर तांबा या हार्ड ड्रॉन कॉपर से। निम्न में कौन सा सूत्र डीसी मोटर में अधिकतम क्षमता या दक्षता पर सही रूप से धारा को व्यक्त करता है? तो देखिएगा पैंसठ का ऑप्शन, तो इसका सही सूत्र जो होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। पूर्ण भार धारा मतलब लोड, लोड धारा गुने रूट अंदर स्थिर हानि बटा बटा पूर्ण लोड ताम्र हानि, भार मतलब लोड ताम्र हानि, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी।
तुल्यकालिक मोटरों को विशेष रूप से शक्ति गुणक संशोधन उपकरण के रूप में नियोजित करने पर उन्हें क्या कहा जाता है? क्वेश्चन कहता है तुल्यकालिक मोटरों को विशेष रूप से शक्ति गुणक संशोधन उपकरण के रूप में नियोजित करने पर उन्हें क्या कहा जाएगा? यदि तुल्यकालिक मोटरों को विशेष रूप से शक्ति गुणक संशोधन उपकरण के रूप में नियोजित किया जाए तो उन्हें क्या कहा जाएगा? तो उन्हें सिंक्रोनस कंडेंसर कहा जाता है, सिंक्रोनस कंडेंसर कहा जाता है। इस स्थिति में मोटर शून्य लोड पर चलते हैं, ये भी याद रखिएगा। जब शक्ति गुणक संशोधन के रूप में नियोजित किया जाता है तो इस स्थिति में मोटर शून्य लोड पर चलती है। जब तुल्यकालिक मोटर अधिक उत्तेजित होती है तब यह संधारित्र के भांति अग्रामी मतलब अग्रामी धारा लेती है। निम्न विकल्पों में से एनालॉग मल्टीमीटर की तुलना में डिजिटल मल्टीमीटर का एक लाभ क्या है? डिजिटल मतलब जो बटन उगते उग, उगता नहीं है, और एनालॉग था जो कांटा वाला होता था, तो इसकी तुलना में एनालॉग मल्टीमीटर की तुलना में अधिक सटीक पाठ्यांक रीडिंग देता है। ऑप्शन नंबर बी होगा, याद रखिएगा। जिस ट्रांसफार्मर का कोई नुकसान नहीं होता उसे कहा, क्या कहा जाता है? तो आदर्श ट्रांसफार्मर कहा जाता है। जिस ट्रांसफार्मर का कोई नुकसान नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? तो आदर्श ट्रांसफार्मर कहते हैं। उनहत्तर देखिएगा, यूनिवर्सल मोटर का प्रारंभन बला आघूर्ण क्या होता है? तो रनिंग टॉर्क का साढ़े चार सौ प्रतिशत। यूनिवर्सल मोटर का प्रारंभन बला आघूर्ण रनिंग टॉर्क का साढ़े चार सौ प्रतिशत होता है। दिए गए विकल्पों में से कौन सी मोटर उच्च प्रारंभन आघूर्ण विकसित करने में सक्षम है? तो देखिएगा, वन फेज शेडेड ध्रुव, अस्थायी डीसी मोटर, स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर, रिफ्लेक्शन मोटर। तो इकहत्तर की क्या हो जाएगा? Reflection motor.
किसी परिणामित्र मतलब ट्रांसफार्मर के द्वितीयक में प्रेरित विद्युत वाहक बल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स किस राशि के सीधे समानुपाती होता है? देखिए, किसी ट्रांसफार्मर के द्वितीयक में विद्युत वाहक बल जो प्रेरित होता है वो कोर क्षेत्र के, कोर क्षेत्र में फ्लक्स घनत्व के समानुपाती होता है। I triple E नियमों के अनुसार थ्री वायर डीसी परिपथ के धनात्मक लिए गैर लचीले केबलों के कोर की रंग की पहचान कीजिए। तो कोर का रंग कैसा होता है? लाल। कार्यालयों और अन्य विशिष्ट उद्देश्य के लिए किस प्रकार के प्रकाश की अनुशंसा की जाती है? मतलब कार्यालय और अन्य विशिष्ट उद्देश्य के लिए किस प्रकार के प्रकाश की अनुशंसा की जाती है? तो अर्ध प्रकाश, सॉरी, अर्ध प्रत्यक्ष प्रकाश। ऑप्शन नंबर क्या होगा? C. Semi direct lighting system में वस्तु पर कितना प्रकाश आता है? सेमी डायरेक्ट लाइटिंग सिस्टम में वस्तु पर कितना प्रकाश आता है? तो देखिए, semi direct lighting lighting system में वस्तु पर 60 से 90 प्रतिशत प्रकाश आती है और 10 से 40 प्रतिशत जो है ऊपर तरफ चला जाता है। तो 60 से क्या होगा? 90 प्रतिशत। किसी प्रकार का प्राइम मूवर, सॉरी, किस प्रकार का प्राइम मूवर अल्टरनेटर, अल्टरनेटर के लिए उच्च गति प्राइम मूवर में लिया जाता है? तो गैस टरबाइन। क्या होगा? किस प्रकार का प्राइम मूवर अल्टरनेटर, अल्टरनेटर के लिए उच्च गति प्राइम मूवर में लिया जाता है? तो गैस टरबाइन। अल्टरनेटर के लिए गैस टरबाइन प्राइम मूवर्स को हाई स्पीड प्राइम मूवर्स माना जाता है। इसके अलावा कम स्पीड के अल्टरनेटर के लिए जल टरबाइन या फिर डीजल इंजन का प्रयोग करते हैं। तो हाई स्पीड के लिए किसका प्रयोग करते हैं? गैस टरबाइन के लिए, और इससे कम के लिए जल टरबाइन या डीजल टरबाइन का प्रयोग किया जाता है। अल्टरनेटर में आर्मेचर क्रोड को अल्टरनेटर में आर्मेचर क्रोड को कम करने के लिए लेमिनेटेड किया जाता है किसे? तो इसका राइट आंसर होगा भंवर धारा हानि। क्या होगा? भंवर धारा हानि। ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी।
बीआईएस नियमों के अनुसार, बीआईएस नियमों के अनुसार मीटर बोर्ड और मुख्य स्विच बोर्ड को जमीन सतह से कितनी ऊंचाई पर फिट किया जाता है? तो वन दशमलव फाइव मीटर। बीआईएस के अनुसार मीटर बोर्ड और मुख्य स्विच बोर्ड को जमीन सतह से वन दशमलव फाइव मीटर तक की ऊंचाई पर फिट किया जाता है। और स्विच बोर्ड, खाली स्विच बोर्ड रहेगा तो वन दशमलव पच्चीस मीटर, लैंप के लिए अढ़ाई मीटर और पंखा के लिए दो दशमलव पचपन मीटर नियम बनाया गया है। वी आई आर का पूर्ण रूप क्या होता है? तो vulcanised Indian rubber, vulcanised Indian rubber. देखिए, ये प्राकृतिक रबर में कुछ यांत्रिक गुण जैसे प्रत्यास्थता, ताप सहनशीलता आदि गुणों को बढ़ाने के लिए उनमें एक से पांच प्रतिशत सल्फर मिलाया जाता है। यदि आउटपुट 25 किलोवाट और हानि 2 किलोवाट है, आउटपुट 25 किलोवाट और हानि 2 किलोवाट है, तो एक प्रत्यावर्तित, प्रत्यावर्तित की दक्षता क्या होगी? तो देखिए, आपको बताए थे कि दक्षता बराबर होता है आउटपुट बटा आउटपुट बटा आउटपुट प्लस हानि, आउटपुट प्लस हानि, आउटपुट प्लस हानि गुने सौ। तो यहाँ पे आउटपुट 25 दिया है और 25 प्लस 2 और गुने 100, सोल्व कीजिएगा तो बानवे दशमलव साठ प्रतिशत आएगा, बानवे दशमलव। तो याद रखिएगा, दक्षता बराबर आउटपुट बटा आउटपुट प्लस हानि गुने सौ होती है। एसी की तुलना में डीसी के लाभ क्या है? कहता है एसी के तुलना में डीसी से लाभ क्या है? तो देखिए, एसी के तुलना में डीसी के कोई कोरोना निकटता और स्किन प्रभाव नहीं करता है।
विभक्त कोर के साथ एक धारा परिणामित्र जब रिकॉर्डिंग मीटर के साथ प्रयुक्त किया जाता है तो क्या कहलाता है? विभक्त कोर के साथ एक धारा परिणामित्र जब रिकॉर्डिंग मीटर के साथ प्रयुक्त किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे क्लैंप मीटर कहा जाता है, क्लैंप मीटर कहा जाता है। निम्न आकृति में किस प्रकार के डायोड को दर्शाया गया है? मतलब आकृति जो है किस प्रकार का डायोड है बताइएगा। तो ये फोटो डायोड है। क्या है? Photo diode. यदि लाइन वोल्टता दो सौ बावन वोल्ट और लाइन धारा 6 एम्पियर है तो त्रिकोण त्रिकोणोचित मतलब डेल्टा कनेक्टेड थ्री कला फ़ेज़ प्रणाली में कला वोल्टता क्या होगा? तो याद रखिएगा दो सौ बावन वोल्ट, इसका भी सूत्र होता है I L बराबर रूट थ्री I P H, लेकिन वी एल निकालना पड़ेगा दोस्त। देखिए आकृति में दर्शाए गए क्रोड प्रकार के परिणामित्र में कुंडलन अभिकल्प का मिलान करें तो यह होगा बेलनाकार कुंडलन। यह कैसा कुंडलन है? तो यह बेलनाकार कुंडलन है। कैसा है? बेलनाकार कुंडलन है। निम्न में से कौन सा उपकेंद्र नहीं है? मतलब सब स्टेशन नहीं है। तो over door sub station, over door sub station. देखिए सब एसी सब स्टेशन तीन प्रकार का होता है, पोल वाले सब स्टेशन, खुले स्थान पे लगे सब स्टेशन, बंद स्थान पे लगे सब स्टेशन। किसी अक्ष के परितः एक बल का टर्निंग या ट्विस्टिंग आघूर्ण क्या कहलाता है? तो टर्निंग आघूर्ण आघूर्ण टॉर्क कहलाता है। क्या कहलाता है? टॉर्क। ट्रांसफार्मर का एक चित्र दिया गया है, इस पुर्जे को पहचानने के लिए क्या है? छोटा कर रहे हैं, देखिएगा। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो ब्रीदर होगा। क्या होगा? ब्रीदर।
यदि 1800 मीटर लंबे तार में 90 ओम प्रतिरोध होता है तो 300 मीटर लंबे तार का प्रतिरोध कितना होगा? तो देखिए, यहाँ पे दिया है एल वन आठ सौ मीटर, आर वन दिया है नब्बे ओम और आई टू दिया है तीन सौ और are to पूछ रहा है। तो आप जानते हैं कि आर समानुपाती एल होता है, पढ़े हुए लंबाई बढ़ने पर प्रतिरोध बढ़ता है। तो एक फार्मूला याद रखिएगा, आर वन बटा are to बराबर एल वन बटा एल टू। यह दो प्रतिरोध और दो लंबाई के लिए तुलना किया जाता है तब। तो इसका अगर बनाइएगा तो पंद्रह ओम आएगा। कितना आएगा? पंद्रह ओम आएगा। बैकेलाइट एक क्या है? बैकेलाइट क्या है? तो बैकेलाइट एक विद्युत रोधक है, इंसुलेटर है। बैकेलाइट एक इंसुलेटर पदार्थ है। फेज के उदासीन तार के शॉर्ट होने पर क्या प्रभाव होगा? फेज के उदासीन तार मतलब न्यूट्रल वायर के शॉर्ट होने पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो डी होगा, उच्च धारा प्रवाह और फायर मतलब आग लगने की संभावना हो सकती है। समांतर क्रम में जुड़े 50 ओम, 100 ओम, 150 ओम के कुल प्रतिरोध कितना होगा? देखिए वन बटा आर पी पैरेलल मतलब समांतर क्रम का फॉर्मूला होता है वन बटा आर वन प्लस वन बटा are two plus one बटा आर थ्री, मतलब आगे भी जा सकते हैं जितना रहेगा। इसको निकालने के बाद इसको पलटिएगा तो इधर वाले भी मान पलट जाएगा। तो क्या इस सूत्र पे आपको इससे बन सकता है दोस्त? तो बनाइएगा तो आंसर आएगा सत्ताईस दशमलव सत्ताईस ओम। प्रबल चुंबकीय क्षेत्र की आवश्यकता होने पर, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र की आवश्यकता होने पर चुंबकीकरण के लिए किस प्रकार की चुंबकीकरण विधि का उपयोग किया जाता है? तो धनात्मक चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग किया जाता है। देखिए, प्रदत्त आकृति में किस प्रकार की तार स्थापन प्रणाली को दर्शाया गया है? देखिएगा, चित्र इधर कटिंग किया गया है। ये पूछ रहा है किस प्रकार की वायरिंग है, तो ये ज्वाइंट बॉक्स तार स्थापन वायरिंग है।
स्थापन मतलब वायरिंग। अर्ध तरंग दिष्टकारी ज्या तरंग का आकृति गुणक क्या है? अर्ध तरंग दिष्टका, दिष्टकारी ज्या तरंग आकृति गुणक का क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? सी। जब लोड की बिजली की मांग बढ़ जाए, जब भार मतलब लोड बिजली की मांग बढ़ जाए तो दो या दो से अधिक ट्रांसफार्मर को परिचालन के रूप में किस किस क्रम में आप जोड़ सकते हैं? तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, इससे लोड बढ़ गया तो एक ट्रांसफार्मर और लगा है, तो इन तो इसको श्रेणी कीजिएगा ना, इसे समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। किस क्रम में? समांतर क्रम में। एक स्वीकार्य सीमा के भीतर परिणाम पाने के लिए ऊर्जा मापी लगातार त्रुटियों को दूर करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ऊर्जा मापी का अंशांकन। इनमें से किस प्रणाली में तीन कला शक्ति का मापन द्विवाट मापी विधि से नहीं किया जाता है? तो तीन कला चार तार असंतुलित लोड या भार। यदि अधिकतम वोल्ट वोल्टता तेईस रूट टू वोल्ट है तो एक जया तरंग के शिखर गुणांक का मान क्या होगा? तो अधिकतम वोल्टता इतना है तो उच्च तरंग के शिखर गुणांक याद रखिएगा, उच्च तरंग के शिखर गुणांक का फार्मूला फार्मूला होता है अधिकतम मान, अधिकतम मान बटा वर्ग माध्य मूल मान। तो वर्ग मूल सॉरी मूल मान कैसे निकलता है? तो अधि वर्ग निकालने के लिए आपको sir square root mean value निकालने के लिए उच्चतम वोल्टता, उच्चतम वोल्टता बोलते हैं, उच्चतम वोल्टता बटा रूट टू होता है। तो यहाँ से निकालिएगा तेईस, तो वहां से भागा दीजिएगा तो वन दशमलव एक चार चार आएगा।
यदि एक सीरो परिसंचरण लाइन की लंबाई लगभग 15 से 150 किलोमीटर है, सॉरी 50 से 150 किलोमीटर है और लाइन वोल्टता सामान्यतः उच्च अर्थात 20 किलो वोल्ट से 100 किलो वोल्ट है, तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे मध्यम संचरण लाइन कहा जाता है। इनमें कौन सा इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे सरल और सबसे सबसे सस्ता फिल्टर प्रतिरोध है? तो संधारित्र इनपुट फिल्टर।